Hello and welcome to the TGM classes, this is Sandeep Bhaskar. और चलिए बच्चा लोग, मैं आप लोगों के साथ ना लेटर टू द गॉड जो कि इंग्लिश का चैप्टर है ना, इस चैप्टर से कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस जो ना मैंने आप लोग के लिए ना इस सेट में लेके आया, ठीक है ना। तो ये हमारा जो है ना लेटर टू द गॉड का ये पहला सेट है और इस सेट में हम लोग करेंगे पूरे पाँच क्वेश्चन। तो बच्चा लोग, क्वेश्चन शुरू करने के पहले ना मैं आप लोग से शेयर करता हूँ ना कुछ वर्ड्स जो कि इन सारे पाँच क्वेश्चन में ना हमें जो कुछ अच्छे वर्ड्स मिलेंगे, उन सारे वर्ड्स को पहले हम लोग समझते हैं, उसकी मीनिंग को समझते हैं और फिर हम लोग क्वेश्चन इसको करते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चा लोग, जो पहला वर्ड आएगा ना हमें मिलेगा वो है ब्लोक। मतलब क्या होता है ना, ब्लोक का मतलब ना आप किस तरह के व्यक्ति हैं हम लोग कह सकते हैं, यानी कि ब्लोक का मतलब होता है ना व्यक्ति, इंसान, किस तरह के इंसान है आप। सेकेंड वर्ड आएगा नाइव। नाइव मतलब सीधा साधा इंसान। जैसे क्या होगा ना, लेंचो जो हमारा जो एक कैरेक्टर है, एक पात्र है लेटर टू गॉड में, उसका मैंने वो काफ़ी क्या है, वो सीधा साधा इंसान है, ठीक है ना। अब दूसरा होता है ना, एक और वर्ड आएगा दैट इज कॉल्ड इम्पल्सिव, मतलब कि आवेग में। अब देखिए क्या है, लेंचो में तो एक चीज़ तो था ही, लेंचो में अगर देखिए कि बारिश जब हुई, जब रेन की बूंद आए तो उसको क्या हुआ ना, उसको लगा कि यार बहुत अच्छा, मतलब उसके लिए ना काफ़ी अच्छा उसको महसूस किया, वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया, ठीक है ना। और उसी के बाद क्या होता है ना, उसका जो है ना, जब वो चीज़ उसके डिस्पेयर में बदल गया, यानी कि जब बारिश ख़त्म हुई, ओले पड़े और कुछ भी नहीं बचा ना, तो वो जो है ना बिल्कुल बेचैन हो गया, ठीक है ना। तो इस तरह से देखते हैं ना वो काफ़ी इम्पल्सिव नज़र आता है, यानी कि कोई भी सिचुएशन जो होता है ना उससे जो है ना वो बहुत जल्दी प्रभावित हो जाता है, वो बहुत जल्दी खुश हो जाता है, वो बहुत जल्दी जो है ना दुखी भी हो जाता है। जैसे हम लोगों को पता है कि पूरे रात वो नहीं सोया था, तो दिस शोज कि he was an impulsive person, ठीक है। अब आते हैं हम लोग इलेटेड। इलेटेड का मतलब होता है उत्साहित, ठीक है, उत्साहित। अब अनफ्लिंचिंग एक और वर्ड आएगा दैट इज अनफ्लिंचिंग। अनफ्लिंचिंग मतलब अटूट, अटूट विश्वास, आह गॉड, या Lencho has got unflinching belief in God या फेथ इन गॉड, मतलब भगवान में उसको जो ना अटूट आस्था थी, ठीक है, ये हो गया। एंड अगला जो है ना दैट इज जेनरसली. जेनरसली मतलब कि उदारतापूर्ण, यानी कि पूरे दिल से उदारतापूर्ण जो है ना वो कहते हैं उसको जेनरसली, ठीक है। नेक्स्ट है अलाइव। अलाइव का मतलब होता है ना जीवित, ठीक है। तो मतलब कि पोस्टमैन जो है ना, या पोस्ट मास्टर या पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉयज है ना, हम लोग को पता है क्या कि ना भगवान में उसके फेथ को ना जीवित रखे, ताकि उसको रिस्पॉन्ड करके ना वो जीवित रखे। तो हम लोग कह सकते हैं कि दे मतलब उनके जो उसके जो फेथ को क्या किए ना अलाइव रखे, ठीक है। अगला है दैट इज कॉल्ड डाउनपोर। डाउनपोर का मतलब होता है ना मूसलाधार बारिश, ठीक है। अब अगला वर्ड जो हमें मिलेगा वो मिलेगा डिस्पेयर। डिस्पेयर का मतलब हो जाता है निराशा। अब एक और कुछ, एक और वर्ड आएगा हमें, वो है गार्नर। गार्नर मतलब इकट्ठा करना, संचित करना, यानी कि संभाल, किसी चीज़ को ना इकट्ठा करना, ठीक है, किसी इंफॉर्मेशन को हम लोग गार्नर कर सकते हैं। तो इस तरह से जो ना हम लोग को ये वर्ड्स ना ये पांच क्वेश्चंस में मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन।
What kind of bloke was Lencho, ठीक है, लेंचो जो है ना वो किस तरह का इंसान था, किस तरह का एक व्यक्ति था। तो हम लोग लिख सकते हैं लेंचो वाज अ सिंपल, यानी कि सरल आदमी था, सिंपल आदमी था, नाइव था, यानी कि निश्चल था, उसके दिल में वो सीधा साधा था, ठीक है ना, एंड इम्पल्सिव मैन, ठीक है ना। और इम्पल्सिव मतलब उसमें जो है ना बार बार उसके इमोशंस भी बदल रहे थे, तो वो क्या था ना, इम्पल्सिव मैन था। Who got suddenly elated at the at the rainfall, जो कि बहुत ज़्यादा उत्साहित हो गया जब रेनफॉल आया तो, and become sad to see the destruction, और जैसे ही डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन मतलब तबाही हुआ, डिस्ट्रक्शन तबाही इसको समझ लें, तो डिस्ट्रक्शन जैसे ही आया ना उसको क्या हो गया ना, वो बिल्कुल क्या हो गया ना, आ, क्या कहते हैं उसको, वो जो है ना बिकम सैड, वो बिल्कुल उदास हो गया, ठीक है। But he had unflinching faith in God, लेकिन उसको जो है ना भगवान में क्या था, बिल्कुल ही अटूट विश्वास था। तो पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा कि वो कैसा व्यक्ति था, सिंपल व्यक्ति था, नाइव था, इम्पल्सिव था। इम्पल्सिव इसलिए था क्योंकि जो है ना बारिश हुई तो वो बिल्कुल खुश हो गया, एंड बारिश जब नहीं हुई, सॉरी बारिश होने के बाद जो क्या होगा ना, जब डिस्ट्रक्शन हो गया, बारिश जो है ना उसके फसल को जब डिस्ट्रक्ट कर दिया, यानी कि डैमेज कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, तो फिर क्या हो गया ना, वो बहुत ज़्यादा सैड हो गया। तो he was vacillating between two extreme emotions, दो एक्सट्रीम इमोशंस के बीच में ना वो जा रहा था, उसका इमोशंस जो है ना वो कंट्रोल नहीं कर पाता था, ठीक है ना। तो this man, this sort of the man is called impulsive man, ठीक है, आई बात समझ में ना। And he had unflinching faith in God, और उसको जो है ना भगवान में अटूट विश्वास था। अब अगला क्वेश्चन है, explain the quality of post office employees. जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज है ना, उनकी क्या गुण थे, उनमें क्या क्वालिटीज थी, ये हमें बताने के लिए कहा जा रहा है। The post office employees were a group of people who believed in helping others. मतलब पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉयज थे, यानी कि जो वहाँ के काम करने वाले जो लोग थे, वो लोग क्या थे ना, वो ग्रुप ऑफ पीपल थे, कुछ इस तरह के समूह के लोग थे ना जो कि दूसरों के हेल्प करने में क्या करते थे ना, मदद करते थे, विश्वास करते, दूसरों को हेल्प करने में वो विश्वास करते थे। They were the kind and helpful who contributed generously to help Lencho and keep his faith in God alive. मतलब ये उस तरह के लोग थे जो कि क्या हुआ ना, हेल्पफुल थे, और वो जो है ना स्वेच्छा से कंट्रीब्यूट किए, ठीक है ना। कंट्रीब्यूट मतलब क्या कि अपना पैसा को मिलाएं, जेनरसली, जेनरसली मतलब कि दयालु, उदारतापूर्ण जो है ना अपने पैसों को क्या किए ना, जमा किए, ताकि जो है ना लेंचो क्या कर सके, लेंचो को फायदा हो सके और लेंचो का विश्वास जो है ना, लेंचो को हेल्प पहुंचा सके, और, और जो है ना लेंचो का विश्वास जो गॉड में है ना उसको वो लोग बरकरार रख सके।
या फिर बोले लेंचो का फेथ जो है ना भगवान में जीवित रख सके, ठीक है। अब देखिए, where was Lencho's house situated and why did he sit seeing sky. मतलब लेंचो का घर कहाँ था, किस जगह पे था, and why did he sit seeing sky, और वो क्यों बैठा कहाँ पे, आकाश के तरफ में ना वो देखता जा रहा था। तो Lencho's house was situated on the crest of a low hill in the valley. मतलब क्या होगा ना, एक छोटा सा एक हिल का ना, एक लो हिल यानी कि छोटे साइज का एक हिल था, उसके ऊपर यानी कि क्रेस्ट, उसके चोटी पे, चोटी पे, उस हिल के चोटी पे ना उसका घर बसा, बसा हुआ था। He sit seeing because he knew that, यहाँ पे फील्ड है, he knew that his field needed downpour और एटलीस्ट शावर। वो आकाश के तरफ में टकटकी इसलिए लगाए बैठा हुआ था क्योंकि उसे पता था कि उसके फसल को ना क्या चाहिए, उसके फसल को ना, उसके, उसके फील्ड को, यानी कि उसके जो फील्ड है ना, उसका जो खेत है ना, उसको चाहिए या तो मूसलाधार बारिश हो जाए या फिर एटलीस्ट कुछ सावर हो जाए, यानी कि सावर का कहने का मतलब कि रिमझिम रिमझिम करके मतलब बारिश हो जाए। What were Lencho's feelings when the hailstorm stop. अब जो है ना ओला बारिश जब खत्म हो गया ना, तो उस समय लेंचो के में क्या फीलिंग थी, लेंचो के अंदर जो है ना क्या फीलिंग थी। तो Lencho was filled with utter sadness, काफी अटर मतलब यहाँ हो गया ना काफी अटर सैडनेस, बहुत ज्यादा दुखी हो गया। When the hailstorm stopped, जो कि जो ओले बारिश जो हो गई ना, ओले का जो बारिश होना बंद हुआ ना, तो उस समय क्या होगा ना, वो बिल्कुल जो है ना बहुत ज्यादा क्या हो गया ना, दुखी हो गया, ठीक है ना। His crop was badly damage, उसका जो है ना फसल जो था ना वो बहुत ज्यादा क्या हो गया ना डैमेज हो गया। And almost nothing was left, और कुछ भी बचा नहीं रह गया वहां पे, ठीक है ना। He felt that he and his family would have to go hungry for entire year, और उसको ऐसा लगा ना, वो ऐसा महसूस किया कि उसके और उसके फैमिली वालों को ना क्या होगा ना, पूरे साल जो है ना वो क्या होना होगा, गो हंग्री, मतलब कि भूखे रहना पड़ेगा। So his hope changed into despair as his fam as his families was at the was at the threat to face face starvation. तो मतलब क्या होगा ना, उसका जो ना होप जो है ना वो क्या हो गया, उसका होप जो है ना बिल्कुल किस चीज़ में बदल गया, उसका होप जो है ना बिल्कुल जो है ना डिस्पेयर यानी कि निराशा में बदल गया। एज क्योंकि जैसा कि क्या हुआ था ना कि उसके फैमिली को ना they were facing the threat of starvation, मतलब कि भूखमरी, स्टारवेशन का मतलब होता है ना भूखमरी, ठीक है ना, भूखमरी के कगार पे वो लोग, उनको लग रहा था ना कि अब उनके फैमिली को ना एक खतरा मंडरा रहा था। वो खतरा कौन सा, थ्रेट मतलब खतरा, तो किस तरह का खतरा मंडरा रहा था, खतरा खतरा मंडरा रहा था ना स्टारवेशन का, यानी कि भूखमरी का, कि वो भूख से भूखमरी के शिकार हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से जो है ना ये हमारा क्वेश्चन बनता है। अगला क्वेश्चन है वो है कुछ इस तरह से, कि what did post master how did sorry how did post master help Lencho Lencho को ना पोस्ट मास्टर जो है ना वो कैसे हेल्प किए? तो क्या हो गया? In his bid to keep Lencho's faith alive in God मतलब बीड मतलब यहाँ हो गया प्रयास। तो अब मतलब एक प्रयास के तहत, एक प्रयास के तहत कि लेंचो का फेथ जो है ना भगवान के अंदर जो है ना वो जीवित रहे, इसके लिए ना post master collected money from the post office employees. Post office की एम्प्लॉय से क्या किया ना कलेक्ट किए, पैसा को कलेक्ट किए। Contributed some contributed some money from his salary, और वो जो है ना कुछ कंट्रीब्यूट किया ना अपने सैलरी से भी पोस्ट मास्टर ने क्या किया था ना कुछ को कंट्रीब्यूट किया था। And manage to garner seventy pesos, जो पेसोज जो था ना सेवेंटी पेसोज यानी कि सत्तर पेसोज जो है ना वो मैनेज टू गार्नर, इतना इकट्ठा करने में वो कामयाब रहा, ठीक है ना, मैनेज, ठीक है। या फिर बोल सकते हैं कि इतना धन जो है ना यानी कि सेवेंटी पेसोज जो है ना उसके लिए ना संचित करने में वो कामयाब रहा। एज एगेंस्ट, एज एगेंस्ट का मतलब हो गया के विरुद्ध में। एक्चुअली वो डिमांड कितना के किया था, हंड्रेड, हंड्रेड पेसोज का डिमांड किया था पे। तो as against the demand of hundred, hundred made by Lencho, Lencho के द्वारा डिमांड क्या किया गया था, लेंचो के द्वारा जो डिमांड किया गया था ना वो था हंड्रेड पेसोज का, but as against hundred he manage to garner how much, seventy pesos, right. Now अगला पॉइंट है, again the money was sent to Lencho as well, और पैसों को ना किसको, लेंचो को भी भेज दिया गया, ठीक है, ये बात हो गई। चलिए बच्चा लोग, thank you, अगले सेट में मिलते हैं।